हेलो व्यूवर्ज, आज हम सीखेंगे कैसे हम SAP Business One में Goods Receipt का डॉकुमेंट एड करते हैं और इसके पीछे क्या रीजन हो सकती है कि हमने Goods Receipt का डॉकुमेंट एड करना पड़ सकता है और किन किन मैथड से हम यह डॉकुमेंट को एड कर सकते हैं तो सबसे पहले हम inventory पे क्लिक करते हैं उसके बाद inventory transactions पे क्लिक करते हैं और हमारे पास Heute expense का डॉकुमेंट यह हमारे पास Goods Receipt का डॉकुमेंट ओपन हो चुका है एड कर सकते हैं कि हम Goods Receipt का डॉकुमेंट एड कर सकते हैं एक हम Simple इदर Item को Select करके तो independent हम goods receipt का document add कर लें और दूसरा method हमारे पास होता है कि हम copy from करके goods issue की base पे हम goods receipt का document add करें सबसे पहले हम पहले method independent वाले method पे देखते हैं कैसे document add करते हैं यह हमारे पास left पे सबसे पहले हमारे पर document number आ गया उसके बाद हमें आपकी series बतानी होती है उसके बाद हमें जो भी item या multiple items जो हम select कर रहे हैं जिनकी हम goods receipt document add करना है उनका उनकी price हम कौन सी रखना चाहरे हैं अभी हम यह अभी आप इस पे click करेंगे तो आपके पास list open हो जाएगी अभी हम last purchase price ही रखते हैं उसके बाद हमारे पास इदर right side पे आ रही है posting date जो हमारी current system की date होती है अगर कोई document है तो वो document date आ जाएगी इसके बाद कोई भी आप SAP का और reference document यूज करते हुए जिसकी base पे आप यह goods receipt करना चाहरे हैं वो भी आप इसदर as a reference यूज कर सकते हैं उसके लिए आप इस तीन dot के button पे click करेंगे तो आपके पास यह form open होगा उसके बाद इस arrow परिकर गएंगे तो आपके पास यह पूरी list open हो जाएगी कोई भी आप as a reference document select करके तो आप use कर सकते हैं अभी हम independently ऐसे ही entry करते हैं अभी हम item select करते हैं तो item select करने के लिए हमारे पास item की list open करने के लिए या item को select करने के हमारे पास तीन method होते हैं या तो हम इस field पे रखके tap का button प्रेस करें तो हमारे पास यह item की list open होगी और हम इदर easily item को select कर लेंगे दूसरा method हमारे पास होता है कि हम इस button पे click करेंगे तो हमारे पास पिर भी यह list open हो जाएगी और तीसरा method है इस नेम की बेसть पे हमारे पास उनकी लिस्ट भी ऑपन कर देगा अब हम स्लेक्ट करते हैं Rainbow Colorprinter इसको स्लेक्ट करते हैं इसके बाद हमें quantity बतानी होती है कि हम कितनी quantity की goods receipt करने जा रहे हैं भी हम five क्यूंट की quantity रखते हैं उसके बाद unit price हमारे पास हमने set किए कि last purchase price होगी इसके बाद वियर्स goods receipt का document तो हमें पता है कि हमारा debit करेगा या increase करेगा हमारे stock को अब हमें बताना होगा कि इस debit के against हमें credit किस account को करना है तो उसके लिए हमें इदर से account code में इस button पे क्लिक करेंगे तो अब भी हम इडर से सलिक्शन करेंगे के हम डैबिट तो हम रामटी या किसी भी स्टाक को मुश्श करने जा रहे हैं OR क्राइड़िट हम किस अकॉंट को करने जा रहे हैं हम हम select कर लेते हैं working progress को लेव यूर्स अभी हमने credit अकउंट भी select कर लिया है हमने सारी मेरेड़ीरी फिल्ड को एड करने के लिए जो ज़रूरी थी वह हमने सारी फिल्ड कर लिए है तो अभी हम सिंपली क्लिक करेंगे एड बटन पर और येस ने वियुर्ज हमारा ये डॉकुमेंट एड हो गया है तो अभी हम लॉस्ट रिकार्ड करते हैं इस के जर्नल एंट्री चेक करते हैं यह जर्नल एंट्री लेदें कि अभी हमारा 49 से स्टॉक इंकरीज हो गया और क्रेडिट वर्किंग प्रोक्रिस हमारा 49 यहां जो के हमाने मैन्विल याकॉंट की सेलेक्शन की थी यह हमारा एक method हो गया कि first method हो गया जिसे हम good receipt को independently add कर सकते हैं control A प्रेस करके हम add mode में जाते हैं अभी हम एक document अब add करते हैं कि हम goods issue की base पे good receipt का document अब करते हैं इस पे click करते है copy from पे फिर goods issue पे click करते हैं recently हमने कोई entry की है यह item lost की यह देखें भी और यह हमने goods issue का document add किया था hundred quantity का के और हमने इसको stock को decrease किया था और हमने credit किया था और debit हमने एक account को किया था यह वाला account उसकी entry भी हम करके check करते हैं तो let's suppose एक scenario लेका चलते हैं कि हमारे यह hundred quantity की यह item loss होगी थी गुम होगे थी लेकिन कुछ दिनों बाद पता चला कि यह गुम नहीं हुई यह मिल गई हमें 50 quantity की मिल गई तो हम पहले तो हमने जब loss होई तो हमने goods issue का document add किया और अब हम में पता चला कि नहीं यह stock में 50 पड़ी हुई थी वो हमने भी हमारी गलत entry थी तो हम 50 से goods receipt का document add कर देंगे जितनी भी हमारी adjustment entry है तो अभी हम 50 के साथ goods receipt का document add कर देते हैं simply अभी हमारा यह document भी आड़ हो गया है इसकी general entry चेक करते हैं राइट क्लिक करते हैं general entry लेवियर्स देखें राव material को 25,000 से debit कर दिया और हमारा credit हो गया है जो के हमारा goods issue पे debit हुआ होगा तो यह उसकी adjustment entry होगी thank you so much viewers अब हमें easily understanding हो गया है कि कैसे SAP business one में goods receipt का document independently कैसे add करते हैं और किस तरह हम goods issue की base पे भी goods receipt का document add करते हैं thank you viewers अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को like करें और मेरे channel को भी subscribe करते हैं ठापको में रड़रा का अज़ ड़रा सक्वार का बाब में वीडियो करते हैं वीडियो was बाद़ा है बुरी सफ्प्छी पालवार सबग़्को